आज हम बनाएंगे रेस्टोरेंट स्टाइल मेथी दाल तड़का, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बिल्कुल कड़वी भी नहीं लगेगी। और इस तरह से मेथी दाल तड़का बना लिया तो रोटी के साथ सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दाल तड़का के साथ ही खा लेंगे। और राइस के साथ तो इस तरह की मेथी दाल तड़का खाने की मज़ा ही कुछ और है। अक्सर हम दाल फ्राई जीरा राइस तो खाते ही है, पर विंटर में इस तरह की मेथी दाल तड़का लंच या डिनर के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। मेथी दाल तड़का बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा कप toovar dal ली है और ये मैंने तेल वाली toovar dal ली है। आपके पास जो भी है वो आप ले सकते हो। अब इसमें एक टेबलस्पून चना दाल ऐड करेंगे और एक टेबलस्पून मूंग दाल ऐड करेंगे। अब सब दाल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक टेबलस्पून मूंग दाल और ऐड करेंगे। मैंने यहाँ मूंग दाल छिलके वाली ली है, आप चाहो तो पीली मूंग दाल भी यूज़ कर सकते हो, पर छिलके वाली मूंग दाल यूज़ करने से दाल बिल्कुल चिकनी नहीं पड़ेगी। अब तीनों दाल को मैंने यहाँ अच्छे से धो लिया है। अब इसमें हम तीन कप पानी ऐड करेंगे। अब पानी ऐड करने के बाद दाल को हम आधे घंटे के लिए भीगने देंगे। अगर टाइम नहीं है तो पंद्रह से बीस मिनट भीगने देंगे तब भी चलेगा। तो देखिए दाल अच्छे से भीग कर फूल गई है। अब इसे हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो मैंने कुकर में एक कप पानी और ऐड कर दिया था। अब सारी दाल हम कुकर में डाल देंगे और गैस की फ्लेम हाई रखेंगे। तो देखिए इस तरह दाल उबलेगी तब ऊपर थोड़ा झाग आएगा, उसे हमें निकाल देना है, जिससे ये दाल खाने से ना एसिडिटी होगी ना गैस होगा। तो हमें ये झाग निकाल देना है। जैसे जैसे दाल उबलती जाएगी वैसे ऊपर झाग बनेगा। देखिए सारा झाग निकालने के बाद आधी टीस्पून नमक, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून घी ऐड करेंगे और सब चम्मच से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन सीटी लगाकर बॉईल कर लेंगे। मेथी दाल तड़का बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप मेथी के पत्ते लिए हैं और इसे मैंने अच्छे से वॉश करके फिर कट कर लिया है और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक चॉप कर लिया है। अब कढ़ाई में एक टेबलस्पून घी डाल देंगे, एक टीस्पून जीरा और वन फोर्थ टीस्पून हींग ऐड करेंगे, वन फोर्थ टीस्पून सूंठ पाउडर और दो हरी मिर्ची को इस तरह थोड़ी लंबी कट करके फिर ऐड करेंगे और हल्का सौते करेंगे। अब इसमें जो हमने टमाटर कट करके रखे थे वो सारे टमाटर ऐड कर देंगे और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए टमाटर को हम सौते कर लेंगे। तो हम दाल तड़का के लिए हम ग्रेवी का यूज़ नहीं करेंगे, इस तरह बारीक चॉप करके ऐड करेंगे और साथ में हम एक टीस्पून नमक ऐड करेंगे, जिससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इसमें वन एथ टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, जिससे दाल तड़के का कलर बहुत अच्छा आएगा। अब सारे मसाले को हम चम्मच से एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे हम अच्छे से गल जाए तब तक पकने देंगे। साथ में हम वन फोर्थ कप पानी ऐड करेंगे, जिससे मसाले जलेंगे नहीं और टमाटर कढ़ाई में चिपकेंगे भी नहीं। अब हमें अच्छे से पकने देना है तो बीच बीच में हम चम्मच से चलाते रहेंगे। तो जैसे जैसे पकता जाएगा वैसे टमाटर अच्छे से गल जाएंगे और मसाले का टेस्ट भी अच्छे से आ जाएगा। अब इसमें जो हमने मेथी के पत्ते कट करके रखे थे वो सारे पत्ते ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए सौते करेंगे। तो देखिए जैसे जैसे पत्ते पकते जाएंगे वैसे श्रिंक हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो कि अच्छे से श्रिंक हो गए हैं। अब ढक के तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे मेथी का बिल्कुल कड़वापन नहीं लगेगा। और यहाँ देखिए तीन सीटी लगाकर कुकर में दाल अच्छे से बॉईल हो चुकी है। तो मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ। देखिए चना दाल पकने में थोड़ा टाइम लगता है, पर चना दाल भी अच्छे से गल गई है। तो देखिए इस तरह प्रेस करने से दाल अच्छे से मैश हो जाती है। अब यहाँ मेथी भाजी और टमाटर अच्छे से सौते हो गया है और अच्छे से सॉफ्ट भी हो गया है। तो अब इसमें जो हमने दाल बॉईल करके रखी है वो सारी दाल ऐड कर देंगे। तो हमें दाल में ब्लेंडर से ब्लेंड नहीं करना है और इस तरह दाल हल्की साबुत रहने देंगे। अब इसमें आधा कप पानी और ऐड करेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल आपको जितनी गाढ़ी और पतली चाहिए उस हिसाब से पानी ऐड करेंगे। अब दाल को हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर उबलने देंगे। तो देखिए इस तरह दाल में उबाला जाने के बाद वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए जैसे जैसे दाल उबलती जाएगी वैसे अगर गाढ़ी हो जाती है तो आप थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करके कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसमें हम तड़का करेंगे तो उसके लिए छोटे तड़के पैन में एक टेबलस्पून घी डाल देंगे, एक टीस्पून जीरा, एक हरी मिर्ची और एक सूखी वाली लाल मिर्च ऐड करेंगे और पाँच से सात करी पत्ता ऐड करेंगे और गैस बंद कर देंगे। और गैस बंद करने के बाद आधी टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और तड़के को हम तुरंत दाल में ऐड कर देंगे। तो ये तड़के में ध्यान रखना है कि लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल जलना नहीं चाहिए। अब तड़का ऐड करने के बाद तड़के को मिक्स कर लेंगे और हरा धनिया से गार्निश कर देंगे और सब मिक्स कर लेंगे और कंसिस्टेंसी चेक कर लेंगे। तो कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर ठंडी होने के बाद गाढ़ी हो जाती है तो थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करके कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। अब गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार रेस्टोरेंट स्टाइल Jain methi dal tadka बनकर तैयार है। इसे आप राइस के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो आप भी लंच या डिनर के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी।
Thank you so much for watching.